नमस्कार, स्वागत है आपका MP News में। मैं हूं आपके साथ दिव्या विजयवर्गीय। MP News के न्यूज रूम से बात करेंगे अब तक की मुख्य खबरों को लेकर। एक बार फिर मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी, जो कि अपराध की राजधानी भी बन चुकी है, अपराध का शहर भी बन चुका है, एक बार फिर शर्मसार हुआ है। जी हां, आज जब indore वासी उठा चैन की नींद सोकर तो वापस से दहशत का माहौल देखकर घबरा उठा। जी हाँ, खबर ही कुछ ऐसी है। indore शहर में बच्चियां सुरक्षित नहीं हैं कि पंक्तियां अब और आगे बढ़ गई हैं, क्योंकि एक ऐसा मामला सामने आया है जिसने हर किसी को सोचने पर मजबूर कर दिया कि आखिर बेटियां, आखिर महिलाएं, आखिर लड़कियां कहां सुरक्षित हैं। indore में शनिवार शुक्रवार की दरमियानी रात में एक साल की बच्ची के साथ में उसी के चाचा ने हैवानियत की है उसके साथ में। जी हाँ, उस बच्ची के साथ दुष्कर्म हुआ है। एक साल की, महज एक साल की बच्ची थी वो। एक साल की बच्ची, आप कल्पना करिए कि एक साल की बच्ची सोचने समझने की ज़्यादा शक्ति भी नहीं रखती है। ऐसे में उसका चाचा, जब वो बच्ची और उसके माता-पिता चैन की नींद सो रहे थे तो वहाँ पर वो उसको उठाकर ले गया और उसके साथ में दुष्कर्म किया। पूरी जानकारी आपको देंगे विस्तार से। शनिवार का दिन जब होने वाला था, यानी कि शुक्रवार की रात, घनेरी रात थी और उस अंधेरी रात में उस बच्ची के माता-पिता, बच्ची की चार साल की बहन और वो एक साल की बच्ची सो रहे थे। चाचा आया, उस बच्ची को उठाकर लेकर गया। ये पूरा मामला है indore के जो है नॉवेल्टी मार्केट में जो है पूरा मामला वहीं का है। जेल रोड स्थित एक निर्माणाधीन बिल्डिंग थी जहां पर उसका चाचा उसको लेकर गया और उसके साथ दुष्कर्म किया और वो वहीं पर उसको पटक दिया। चार साल की जो बड़ी बच्ची है, चाचा ने उसको भी नहीं छोड़ा, उसके साथ भी दुष्कर्म करने की कोशिश की। जैसे तैसे बच्ची ने अपने आप को बचाया। जब सुबह माता-पिता उठे और बच्ची को अपने इर्द गिर्द नहीं देखा तो परेशान हो गए, ढूंढने के लिए निकले तो क्या देखते हैं कि बच्ची निर्माणाधीन बिल्डिंग में लहूलुहान हालत में पड़ी हुई है। तत्काल उसको उठाकर पुलिस को सूचना देकर उसको अस्पताल में भर्ती कराया गया। हालांकि फिलहाल जो चाचा है, यानी कि जो आरोपी है, जो दुष्कर्मी है, वो फिलहाल गिरफ्त से बाहर है। पुलिस पूरी तरीके से जो है जांच पड़ताल पुलिस ने शुरू कर दी है और आरोपी की तलाश जारी है। पर ऐसे में indore शहर एक बार फिर शर्मसार हुआ है। हर इंदौरी की जो है मर्यादा से जुड़ा ये पूरा मामला है और ऐसे में एक बार फिर यहाँ पर सवाल खड़े होते हैं सुरक्षा व्यवस्था पर, यहाँ पर सवाल खड़े होते हैं संस्कारों पर, यहाँ पर सवाल खड़े होते हैं मानवता पर, यहाँ पर सवाल खड़े होते हैं मानसिकता पर कि आखिर कब हमारा भारत देश, कब हमारा मध्य प्रदेश, कब हमारा indore शहर इस तरीके की मामलों से मुक्त हो पाएगा, इस तरीके की दरिंदगी से मुक्त हो पाएगा। बड़े-बड़े जो है लाछन लग चुके हैं हमारे indore शहर पर। आपको भी याद होगा, जिनको याद नहीं है मैं फिर याद करा दूं, चार साल की बच्ची के साथ में दुष्कर्म हुआ था, चार महीने की बच्ची के साथ में दुष्कर्म हुआ था, आठ साल की बच्ची के साथ में दुष्कर्म हुआ था और ये सब दो हज़ार अठारह के ही मामले में बता रही हूँ आपको। और ऐसे में अब दो बहनों के साथ में दुष्कर्म की नीयत रखने वाला कोई और नहीं बल्कि खुद उन बच्चियों का चाचा था, यानी कि उनके पिता का भाई था वो। अब अगर घर में ही अगर रिश्तों को तार-तार करने वाले मामले उजागर होंगे तो क्या रह जाएगी रिश्तों की अहमियत, क्या रह जाएगी हमारी मानवता पर सवाल उठ रहे हैं। और यहाँ पर सोचने वाली बात एक ये भी है कि आखिर पुलिस क्या करे। जी हाँ, पुलिस उस आरोपी को पकड़ भी लेगी और जो कि हमारे CM Shivraj Singh Chouhan ने ये जो है निर्देश भी जारी कर दिए हैं कि ऐसे मामलों में तत्काल कार्रवाई हो और फांसी की सजा जो है उनको सुना दी जाए इस तरीके के मामलों में। पर क्या मामले कम हो रहे हैं? क्या ऐसे आरोपी जो हैं कहीं ना कहीं उनमें डर है? अगर डर होता तो वो अपने ही घर पर डाका नहीं डालते, अपने ही घर की बच्चियों पर इस तरीके की नीयत नहीं रखते। पर ऐसे में ना इस तरीके के मामले कम हो रहे हैं बल्कि बद से बदतर होती जा रही है हमारे प्रदेश की स्थिति, हमारे indore शहर की स्थिति। अब इस पर क्या किया जाए? क्या कोई काउंसलिंग, स्पेशल काउंसलिंग इस तरीके के लोगों को और ऐसी मानसिकता रखने वाले लोगों को दी जाए? सवाल कई सारे हैं। क्या पुलिस प्रशासन को अपनी जो है कार्यप्रणाली को और तेज करना होगा? क्या लोगों को और समझने की जरूरत है? क्या शिक्षा को बदला जाए? क्या करने की जरूरत है? आप भी सोचिए और हमारा प्रशासन तो सोच ही रहा है। कानून में ऐसा क्या लागू करा जाए जिससे कि और ज्यादा सख्त हो जाए कानून और इस तरीके के मामलों पर अंकुश लग सके। पर माफ कीजिएगा, यहाँ पर कानून से पहले आते हैं संस्कार, यहाँ पर आती है मानसिकता। कानून तो बहुत बाद में है। अगर ऐसे मामले ही, क्योंकि इस तरीके के मामले जब सामने आते हैं तो उसमें कानून का डर कुछ नहीं करता है, यहाँ पर करती है मानसिकता। गलत मानसिकता, छोटी मानसिकता और मानसिकता का खराब होना यहाँ पर बड़ा सवाल खड़ा करता है। इस तरीके के मामलों को जन्म देती है गलत मानसिकता, गंदी मानसिकता, और उसका दूर होना फिलहाल जरूरी है। देखने वाली बात होगी कि क्या कार्रवाई इस पूरे मामले पर होती है। पर आप भी सतर्क रहिए और अपनी बच्चियों को सुरक्षित रखिए। अब तो वक्त ऐसा आ गया है, माँ को अपनी बच्चियों को अपने पल्लू से बांध कर रखना पड़ेगा, क्योंकि बड़ा मुश्किल हो गया है परायों से नहीं अपनों से बचाना अपनी बच्चियों को।
अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। अगली खबर आ रही है, CM Shivraj Singh Chouhan ने बड़ा पलटवार किया है कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी पर। जी हां, हाल ही में राहुल गांधी मध्य प्रदेश दौरे पर आए थे। ऐसे में सतना रीवा में उन्होंने दौरा भी किया और जब वो चित्रकूट में पहुंचे थे, राम का आशीर्वाद उन्होंने लिया और राम नाम की माला जपते हुए उन्होंने अब मिशन 2018 के मद्देनजर मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनाने का जहां दावा बुलंद किया है, जहां नारा बुलंद किया है, तो ऐसे में अब यहाँ पर उनके जो जिस तरीके से उन्होंने विपक्ष पर पलटवार किया है, सरकार पर पलटवार किया है और जो नारे उन्होंने बुलंद किए हैं, अब उसी का सहारा लेते हुए CM Shivraj Singh Chouhan ने निशाना साधा है राहुल गांधी पर। उनका कहना है क्योंकि राहुल गांधी ने वहां पर मेड इन चित्रकूट की बात कही थी, तो आज CM Shivraj Singh Chouhan इटारसी महासभा जो है जनसभा को संबोधित कर रहे थे, तो ऐसे में उन्होंने निशाना साधा है और कहीं ना कहीं अपने जुबानी निशाना उनका था और अपने शब्दों का प्रहार करते हुए उन्होंने कहा है कि भाई सबसे पहले आप जहां के सांसद यानी कि अपने संसदीय क्षेत्र अमेठी को तो आप पहले मेड इन अमेठी बना लीजिए, उसके बाद आप मध्य प्रदेश की जनता को झांसा देना। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं उन, उन्होंने जो राहुल गांधी के शब्द हैं उसको कहीं ना कहीं झांसा झांसे के रूप में उन्होंने यहाँ पर जो है पूरी तरीके से सजाते हुए नजर आए हैं कि राहुल गांधी यहाँ पर मध्य प्रदेश की जनता को झांसा देने की कोशिश कर रहे थे और कुछ नहीं है उनकी बातों में। कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है CM Shivraj Singh Chouhan एक तरीके से आक्रामक दिखाई दिए हैं और अपनी जनता को कहीं ना कहीं आईना दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि राहुल गांधी आए ज़रूर थे, पर वो यहाँ पर मेड इन चित्रकूट की बात कर रहे हैं जिसका कोई मतलब नहीं है, कहीं वो आप सभी को झांसा देने की कोशिश कर रहे थे, उसके अलावा कुछ नहीं है। तो अब देखते हैं राहुल गांधी की बातों को यहाँ पर दरकिनार कर दिया है और यहाँ पर पूरी तरीके से एक तरीके का झांसे के रूप में उन्होंने जनता के समक्ष पेश किया है। देखने वाली बात होगी कि जनता जनता जो है इसको झांसा समझती है या वाकई में वादे समझती है सच्चे, जो दो हज़ार अठारह में अगर कांग्रेस की सरकार बनती है तो सच साबित होंगे, जो कि कांग्रेस ऐसा कहती है। जनता इस पर किस तरीके से अपना ठप्पा लगाती है वो देखने वाली बात होगी। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। बयानों का दौर जारी है और ऐसे में कुत्तों पर बयान हो रहे हैं। जी हाँ, कुत्तों पर किस तरीके से बयान हो रहे हैं? कुत्ते आज की डेट में जो श्वान हैं वो घर के मेंबर की तरह हो गए हैं। जहां इंसानों को तरजीह नहीं मिल रही है वहां श्वानों को तरजीह मिल रही है। जहां इंसानों को जो है घर के बाहर रखा जा रहा है तो वहां श्वानों को घर के अंदर रखा जा रहा है। खैर, इसमें हमें कोई बुराई नहीं है, पर जिस तरीके के मामले मध्य प्रदेश में सामने आ रहे हैं उससे आप भी जरा सोचेंगे कि वाह क्या किस्मत लेकर आए हैं श्वान। बात कुछ ऐसी है, दो मामले मेरे पास हैं आपको बताने के लिए। सबसे पहले बात करेंगे हम मंत्री जी की। जी हाँ, यहाँ पर मंत्री जी का बड़ा बयान आया है। मंत्री जी जयंत मलैया जी, उनका यहाँ पर बड़ा बयान जो उन्होंने दिया है, बयान तो क्या कहें हम, यहाँ पर बयानबाजी जो है वो देखने को मिली और ऐसे में कहीं ना कहीं अपनी मर्यादा को लांघ कर जब उन्होंने बयान दिया तो हर कोई सोच में पड़ गया। यहाँ पर उन्होंने उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधा, कांग्रेसियों के विकास पर उन्होंने कटाक्ष जब किया तो शायद वो ही भूल गए कि उनकी जो शब्दों की ट्रेन थी वो किस रफ्तार में जा रही है और कहाँ उनको जाना था और कहाँ वो पहुँच गए। अब इस पर जो है सियासत तेज हो गई है। उन्होंने कहा है कि कुत्ते भी कांग्रेसियों के लगाए गए पत्थर पर पेशाब करते हैं और जब उन्होंने ये लाइन कही तो हर कोई हतप्रभ रह गया और ये जो बयान है ये अब जमकर वायरल हो रहा है, जिसके बाद देखने वाली बात होगी कि बीजेपी किस तरीके से बचाव करती है अपना और कांग्रेस इसको किस तरीके से एक सिक्सर वाली बॉल देकर छक्का इस पर लगाते हैं। देखने वाली बात होगी। पर यहाँ पर विकास के बहाने मंत्री जी अपनी मर्यादा भूले हैं। उसी के साथ में आपको बता दें कि ये जो पूरा उन्होंने बयान दिया, ये दमोह में एक सरकारी कार्यक्रम हो रहा था, उस सरकारी कार्यक्रम में मंत्री जी पहुंचे थे, जहां भूल गए वो विकास के मद्देनजर अपनी मर्यादाएं, इसलिए उन्होंने अपने शब्दों के प्रहार कुछ ऐसे किए कि बयानबाजी जो है वो एक अलग तरीके से जनता के समक्ष आई है और बोलना क्या चाह रहे थे और बोल क्या गए। अगली खबर की तरफ बढ़ेंगे। मैंने आपसे कहा था कुछ देर पहले कि दो मामले हैं मेरे पास में बताने के लिए आपको कि श्वानों को किस तरीके से तरजीह मिल रही है। अगला मामला है धार जिले का और वो ये आपको भी सोचने पर मजबूर कर देगा कि एमपी गजब है और यहाँ के मामले काफी अजब हैं। जी हाँ, एमपी के अजब गजब मामले तो हम आपको दिखाते रहते हैं दिन ब दिन, पर ये कुछ जरा हटके है। यहाँ पर एक बुजुर्ग व्यक्ति है जिसने जो है एक सर्वज सार्वजनिक जो है प्रणाली के तहत जो वितरण प्रणाली होती है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत उसने एक साल से वो बुजुर्ग अपने बेटे रामू के लिए, वो राजू के लिए, माफ कीजिएगा, उसके बेटे का नाम राजू है और राजू के लिए वो एक साल से राशन ले रहा था। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें क्या गलत है, अपने बेटे के नाम पर वो राशन ले रहा था, पर आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर जो उसका बेटा राजू है वो कोई इंसान नहीं है, बल्कि वो उसका पालतू कुत्ता है जिसके नाम पर वो एक साल से राशन ले रहा था। और इस बात का खुलासा तब हुआ जब अधिकारी वहां पर पहुंचे और उससे जब उसका आधार कार्ड मांगा तो तीन आधार कार्ड उसके पास थे, जिसमें दो की जानकारी तो उसने दे दी, दो आधार कार्ड के नंबर भी उसने दे दिए, तीसरा वो दे नहीं रहा था। जब उससे पूछा गया कि ये किसके नाम है, तब जाकर पता चला कि ये मेरे बेटे राजू यानी कि मेरे पालतू श्वान, पालतू कुत्ते के नाम पर यह है और एक साल से राशन उस जो है पालतू श्वान के नाम पर आ रहा था। अब इसके बाद में जांच का विषय तो ये है ही, पर कहीं ना कहीं प्रशासन की लापरवाही यहाँ पर देखने आती है कि एक साल तक किसी को भनक भी नहीं पड़ी कि ये जो राशन जा रहा है ये किसी इंसान के लिए नहीं, क्योंकि जो प्रणाली है जो शुरू की गई थी वो इंसानों के लिए शुरू की गई थी, जो जानवर हैं उनके लिए तो कई सारे काम और भी होते हैं, पर ऐसे में वहां पर ये जो पालतू श्वान है ये भी बढ़िया मजे ले रहा है और एक साल से उसके नाम पर जो है ये जो है राशन आ रहा है और आधार कार्ड बकायदा उसका बना हुआ है। तो भाई ये एमपी है, यहाँ कुछ भी हो सकता है और उसका जो प्रमाण है वो ये पूरा मामला यहाँ पर देता हुआ नजर आ रहा है। अब अधिकारी जो हैं वो जांच की बात कह रहे हैं, देखने वाली बात होगी किस तरीके की जांच होगी, जांच भी होगी इंसान पर या वो पालतू श्वान पर, ये भी देखने वाली बात होगी। अगली खबर की तरफ बढ़ेंगे, जो अभी कुछ समय पहले हमने आपको मामला बताया था कि मंदसौर में छात्रों और टीचर्स के बीच में जो एक सभ्यता होती है उसको तार-तार करने वाला ये पूरा मामला है कि वहाँ का जो निजी कॉलेज है जहाँ पर छात्र पढ़ाई कर रहे थे, ऐसे में एबीवीपी के जो छात्र हैं उन्होंने वहाँ पर नारेबाजी करना शुरू कर दिया। भारत माता की जय, वंदे मातरम, एबीवीपी जिंदाबाद, इस तरीके के नारे वहाँ पर जो है स्टूडेंट्स लगा रहे थे। ऐसे में जब वहाँ के प्रोफेसर ने उनको मना किया कि बच्चे यहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं, आप इस तरीके के नारे यहाँ पर मत लगाइए, तो उल्टा एबीवीपी के छात्र जो हैं उन्होंने वहाँ पर मोर्चा संभालते हुए जो उनके प्रोफेसर थे उन्हीं पर देशद्रोह का आरोप लगाते हुए और उन पर कार्रवाई की बात कह दी। फिर क्या था, जो प्रोफेसर थे उन्होंने अपना गांधीगिरी का रास्ता और सभी छात्रों के बारी-बारी पैर छूते हुए माफी मांगी है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि मैं आपको जो शिक्षा का पाठ पढ़ा रहा हूँ मैं शायद कुछ गलत कर रहा हूँ। ऐसे में कहीं ना कहीं छात्र वहां पर शर्मसार भी हुए हैं, क्योंकि इस तरीके का जब मामला, चूंकि छात्र जो है अपने टीचर्स के पैर पड़ते हैं, पर वहां पर प्रोफेसर ही छात्रों के पैर पड़ रहे थे। उसके बाद में प्रोफेसर ने तो उनको माफ कर दिया था, पर जनता ने उनको माफ नहीं किया, क्योंकि मध्य प्रदेश की जनता के बीच में वो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होता हुआ पहुंचा और हर किसी ने सवाल खड़े किए कि आखिर ये किस तरीके की शिक्षा प्रणाली है, किस तरीके के संस्कार हैं कि प्रोफेसर ही जो है छात्रों के पैर छू रहा है। पर ऐसे में विपक्ष ने मोर्चा संभाला और एनएसयूआई ने आज ujjain में पुतला दहन करते हुए अपना जो है विरोध दर्ज कराया है। और ऐसे में वीडियो जब वायरल हुआ तो एनएसयूआई ने पूरा मोर्चा संभाला है। उसी के साथ में उनकी जो मांग है वो कुछ ऐसी है कि एबीवीपी पर आजीवन प्रतिबंध लगा दिया जाए, इस तरीके की मांग अब उन्होंने उठाई है। तो यहाँ पर पूरी तरीके से मोर्चा एनएसयूआई ने संभाल लिया है। चुनाव का वक्त है और ऐसे में हर विरोध जो है वो पूरी तरीके से बड़े रूप में यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और ऐसे में मध्य प्रदेश की ये पूरी घटना है जो कहीं ना कहीं सोचने पर मजबूर करती है कि अगर यहाँ पर प्रोफेसर ही बच्चों के, छात्रों के पैर छूने लगे तो ये किस तरीके का देश बन जाएगा, ये किस तरीके का धर्म और ये किस तरीके की शिक्षा प्रणाली बन जाएगी। सोचने में बहुत कुछ आता है, पर देखने वाली बात होगी कि ये मुद्दा और कितना गर्माता है। ये थी अब तक की वो खास खबरें जो आपको जानी थी बेहद जरूरी। आगे भी ताज़ा तरीन खबरों का सिलसिला लगातार बना हुआ है, आप देखते रहिए MP news. नमस्कार।